Welcome to all of you, my name is Ankit Shrivastava. So इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग ये समझेंगे कि फ्लूइड या कोई भी चीज़ है या कोई भी फिजिकल एलिमेंट है जिस पे आपकी kinetic energy क्या होती है, potential energy क्या होती है और pressure energy क्या होती है, वो हम लोग वन बाय वन समझेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे सबसे पहले हम लोग समझेंगे potential energy को कि potential energy क्या है, क्योंकि जब तक potential energy आपको समझ में नहीं आएगा आपको तब तक kinetic energy समझ में नहीं आएगा, तब तक आपको pressure energy नहीं समझ में आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे potential energy को। ठीक है, तो potential energy को मैं अब एक्सप्लेन करूंगा। तो potential energy एक ऐसा एनर्जी होता है जो कि उसकी स्थिति या उसकी पोजीशन के कारण होता है। ठीक है, जैसे अगर मैं कोई ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक है, कोई ऑब्जेक्ट बनाया और मैं ऊपर में एक बॉल रख दिया, एक बॉल रख दिया, ठीक है, तो ये जो मेरा बॉल है वो मेरा जितना ऊंचा हाइट में होगा ग्राउंड से, जैसे कि ये मेरा ग्राउंड लेवल है, ठीक है, ये मेरा ग्राउंड लेवल है, और ये मेरा जो बॉल है, ये जो बॉल है ये जितनी ऊंची हाइट पे होगा, ये जितनी ऊंची हाइट पे होगा, मैं कहूँगा कि मेरा potential energy उतना ज़्यादा है। अब potential energy होता क्यों है? क्योंकि ये किसी भी ऑब्जेक्ट की स्थिति के कारण उस पर उत्पन्न होने वाली ऊर्जा है। ठीक है, मतलब सिर्फ स्टैटिक है, मतलब जब आपका बॉडी रेस्ट कर रहा है, जब आपका बॉडी मूव नहीं कर रहा है, ये तब की एनर्जी को कहते हैं potential energy. Potential energy का फॉर्मूला भी होता है। Potential energy को अगर फॉर्मूला के टर्म में मैं लिखना चाहूँ तो मैं लिखूंगा potential energy equal to M G H. Potential energy को मैं एम जी एच करके शो करता हूँ। ठीक है, तो जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं, आप फिगर में देख सकते हैं, मैं यहाँ पर बात किया था इस बॉल की, ठीक है, और ये जो रेक्टेंगल शेप दिख रहा है आपको, जो आपको रेक्टेंगल दिख रहा है वो कुछ नहीं है, वो सपोज आपकी कोई बिल्डिंग है। ठीक है, अब कोई बॉल किसी बिल्डिंग के ऊपर रखी हुई है तो उस पर एक potential energy स्टोर रहेगी। ठीक है, आपकी कोई बॉल किसी बिल्डिंग की हाइट पे रखी हुई है या कहीं पर भी रखी हुई है, किसी भी पर्टिकुलर हाइट पे रखी हुई है, तो उस पर potential energy आपका स्टोर रहता है। ठीक है, और इसकी हाइट जितनी ज़्यादा मैं बढ़ाते जाऊं potential energy इसमें उतना ज़्यादा बढ़ता जाएगा, क्योंकि आपके पास फॉर्मूला क्या है, एम जी एच। तो एम क्या है, एम इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट, या आप जिस भी ऑब्जेक्ट की बात करें, आप जिस भी ऑब्जेक्ट की बात करें, उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का जो मास होता है, मास एम, एम मतलब मास, ठीक है, जिसका यूनिट होता है केजी, ठीक है, जिसका यूनिट होता है केजी। तो किसी भी ऑब्जेक्ट का, तो अब हम समझेंगे कि kinetic energy क्या होता है, ठीक है। तो पिच पहले हम लोग ये समझ चुके हैं कि potential energy क्या होता है, तो अब हम डिस्कस करेंगे कि kinetic energy एक्चुअल में होता क्या है। तो पहले potential energy क्या होता है तो उसे मैं एक बार रिपीट करता हूँ कि किसी भी पदार्थ के अपनी स्थिति के कारण उसमें रहने वाली ऊर्जा को कहते हैं हम potential energy. उसकी हाइट जितनी ज़्यादा होगी हम कहेंगे कि उसका potential energy की वैल्यू भी उतनी ही ज़्यादा थी, ठीक है। और kinetic energy क्या होता है? kinetic energy ऐसा एनर्जी होता है जो अपने मोशन के कारण होता है। कोई भी पदार्थ मोशन कर रहा है तो उसमें kinetic energy है, ठीक है। कोई भी पदार्थ अगर आपका मोशन कर रहा है तो उस पर kinetic energy है। तो <clears throat> तो सपोज जैसे कि यहाँ पर मैं समझाने के लिए एक टैंक बनाया हूँ और उस टैंक की हाइट सपोज एच है ग्राउंड लेवल से। सपोज उस टैंक की हाइट है एच ग्राउंड लेवल से, ठीक है, जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ। तो जैसे कि मैं आपको बताया था, कोई अगर पदार्थ है स्थिर अवस्था में, अगर ये टैंक मेरा यहाँ से क्लोज्ड है, अगर ये पाइप के थ्रू नहीं कनेक्टेड है, क्लोज्ड है, तो इस पे रहने वाली potential energy क्या हो जाएगी? इस टैंक पे रहने वाली potential energy क्या हो जाएगी मेरी? इस टैंक पे रहने वाली potential energy की वैल्यू होगी एम जी एच। अब यहाँ पर वाटर का मास की बात हो रही है, ग्रेविटी की बात हो रही है, और इस पर्टिकुलर हाइट की बात हो रही है कि मेरा टैंक कितना ऊंचा है। तो मेरा टैंक जितना ज़्यादा ऊंचा होगा उतना ज़्यादा मेरी potential energy की वैल्यू भी होगी, ठीक है। आ रही बात समझ में? तो अगर मैं इस टैंक को खुला कर दूं अचानक से, ठीक है, तो मेरे potential energy अचानक से kinetic energy में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि अभी तक ये अपनी स्थिति में था, ठीक है, और एनर्जी को स्टोर्ड करके रखा है। अब मैं सडनली यहाँ से पाथ को खोल दिया, अब मैं सडनली अब मैं सडनली यहाँ पर का पाथ को खोल दिया, इस पाइप के पाथ को खोल दिया, तो वाटर वहाँ से बहने लगेगा। और जो वाटर अभी तक स्थिर था, अब हो सकता है कि वो we velocity के साथ इस पाइप के अंदर से नीचे की ओर बहने लगे, ठीक है। तो उसमें वेलोसिटी का इन्वॉल्वमेंट आ गया, है ना। आपने एक नियम पढ़ा है, ठीक है, ऊर्जा संरक्षण का, जो कहता है कि एनर्जी आपकी क्रिएट भी नहीं हो सकती, डिस्ट्रॉय भी नहीं हो सकती, केवल उसका रूप चेंज हो सकता है। तो ठीक है, तो जैसे आपका potential energy था, स्थिर था, हमने उसका नीचे से ढक्कन को खोला तो वो kinetic energy में कन्वर्ट हो गया, वो kinetic energy में कन्वर्ट हो गया। और kinetic energy का फॉर्मूला होता है हाफ हाफ एम वी स्क्वायर, जहाँ पर एम है आपका मास, ठीक है, वही वाटर का या जो भी आपका पदार्थ है, और v है उसकी velocity, half m v square. तो यह था kinetic energy. आप दोनों को इक्वेट भी कर सकते हो, M G H equal to equal to M G H equal to half M V square. आप दोनों को इक्वेट भी कर सकते हो। यहाँ से आपका क्या क्या कट जाएगा, एम कटा आपका, एम एम कटा, ठीक है, और यहाँ से हमारी वेलोसिटी की वैल्यू निकलेगी, क्या निकल जाएगी, टू जी एच, और यहाँ से हमारा लग गया रूट। तो यहाँ पर से हम एक रिलेशन मिला v equal to root two G H. तो ये रिलेशन हमारा आगे भी काफ़ी काम आने वाला है, ठीक है। तो I hope ये आपको समझ आ गया हो। और यहाँ पर हम ये दोनों को इक्वेट इसलिए किए क्योंकि दोनों तो आखिर एनर्जीज है, है ना, और अगर हम potential energy को kinetic energy में कन्वर्ट किए हैं तो इसके लिए ये जरूरी है कि दोनों को दोनों इक्वल हो, इसलिए हमने इसे इक्वेट किया, ठीक है। अब हम समझेंगे कि pressure energy क्या होता है। तो pressure energy, उसके लिए मैं फिर एक टैंक बना देता हूँ, उसके लिए मैं फिर एक टैंक बना देता हूँ। इस टैंक को मैं फुल कर दिया वाटर, वाटर से फुल कर दिया, मान लो मैं इस टैंक को, इस टैंक को मैं वाटर से फुल कर दिया, है ना। इस पे, इस पे मेरा वाटर फील्ड है, इस टैंक पे मेरा वाटर फील्ड है। अब pressure energy क्या होता है, कोई भी फ्लूइड अगर किसी भी लेवल पे फील्ड है, फिलहाल हम लोग FLUID MECHANICS की बात कर रहे हैं तो मैं इसलिए फ्लूइड की बात करूंगा, ठीक है। कोई भी फ्लूइड अगर किसी भी टैंक या किसी भी आ, मशीन में फील्ड है, ठीक है, तो पर्टिकुलर एक हाइट पे फिट होगा, ठीक है, वो पर्टिकुलर एक हाइट पे फिट होगा, है ना। तो उस हाइट को मैं यहाँ पर ड्रॉ कर देता हूँ। सपोज इस टैंक में वाटर इतना ऊंचा फील्ड है, ठीक है, यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ, है ना। तो इस हाइट पे फील्ड होने से उसमें प्रेशर की वैल्यू भी अलग-अलग होगी, ठीक है। तो प्रेशर का एक फार्मूला होता है इस केस में, प्रेशर का एक फार्मूला होता है जो हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। प्रेशर इक्वल टू, मतलब प्रेशर की वैल्यू इस टैंक में कितनी होगी वो किस बेसिस पे आप कहोगे, रो जी एच, रो जी एच, ठीक है। तो प्रेशर की वैल्यू किस पे डिपेंड करती है, रो जी एच पे, ठीक है। तो यहाँ पर रो क्या है, रो इस, इस फ्लूइड की डेंसिटी, जो भी फ्लूइड इसके अंदर फील्ड है, अगर वाटर फील्ड है तो वाटर का डेंसिटी क्या होता है, थाउजेंड के जी, थाउजेंड के जी पर मीटर क्यूब, ये वाटर का डेंसिटी होता है। आपका अलग-अलग फ्लूइड का अलग-अलग डेंसिटी हो सकता है। तो रो डेंसिटी है, जी है ग्रेविटी ड्यू टू एक्सेलरेशन, जिसका वैल्यू हमेशा होता है 9.81, ठीक है। और एच है आपकी हाइट, कि कितने हाइट तक के आपका फील्ड है वाटर। सपोज इस टैंक में मैं वाटर की वैल्यू को बढ़ाता जाता हूँ, वाटर की हाइट को बढ़ाता जाता हूँ, मतलब वाटर लेवल के हाइट को बढ़ाता जाता हूँ, तो इसके अंदर प्रेशर बढ़ता चला जाएगा। और अगर मैं हाइट को कम करूँ तो प्रेशर भी कम होता जाएगा। इस इक्वेशन से आप समझ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ऐसा लिख सकता हूँ H equal to P by rho G. इस H को कहते हैं प्रेशर हेड, इस H को कहते हैं प्रेशर हेड। ये वो वैल्यू बताता है कि कितने हाइट पे कितनी प्रेशर है हमारी, ठीक है। तो ये था आपका, ये था आपका pressure energy, ओके। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई है, तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दो।